आज हम दोग देखेंगे बाइनोजी का पार्च चार यानि बाइनोजी के पार्च चार अध्याइप और अनुवान सिक्ता एबम जैब विकास हेरेडिटी एंड एवोडिूशन का अबजेक्टिव इससे पहले फिजिक्स का 6 चेप्टर का अबजेक्टिव हो चुका है केमिस्ट्री का 5 चेप्टर और बाइनोजी का भी 3 चेप्टर का हो चुका है फिजिक्स केमिस्ट्री समाथ तो चुका है बाइनोजी का 3 चेप्टर और बचा हुआ है यानि इसको छोर के 2 चेप्टर और बाइलोजी के जो बरे बरे तीन चेप्टर थे वो एक दो और तीन थे वो समाथ हो चुका है अब छोटे छोटे तीन चेप्टर बचे हुए है तो अगर आपने अभी तक साइंस के उन सभी अबजेक्टिव को नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए वो सभी आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने बाद है अगर आपको क्लास टेन्थ के एकजाम में बहुत अच्छा करना है तो तो चलिए देखते हैं हम लोग इसके अबजेक्टिव को मानम सरीर के किसी सामान निकोसिका में गुन सुत्रों के कितने युगम होते अगर युगम पूछे त प्रतिपादन किसने किया ग्रेगर जौन मेंडल गुन सुत्र की खोज कब हुई 1875 इस भी में उर्हुन किस प्रकार का पूने दुई निंगी समजात अंगों के उदारन है हमारे हाथ तथा कुत्तों के अगर पाद निमनिखित में से कौन एक उभे निंगी यंतुए यानि जिसमें कि दोनों निंग पाया जाता है तो केचुआ कीटों के पंक और चमगादर के पंक किस तरह के अंगे सम ब्रीती अंग प्राकृतिक चैन का सिदान किसने दिया डार्विन दी ओरिजीन ओफ अस्पेसिज नामग पुस्तर किसने लिखी डार्विन ने मैंडर ने मटर के पौदों में किन बिविन बिकर्फी डक्षनों को चैरिद किया था गोल मानब में आटोसोम की संक्या होती है तो मानब में आटोसोम की संक्या होती है बास जोरी चीक है मनुस्य में डिंग निर्दान कौन करता है तो डिंग क्रोमो जोम मानव युगमक में गुंसुत्र की संचा कितनी होती है तो 23 मेंडर के एक संकरन परियोग के दौरान F2 पीरी में डंबे एबं बाउने पौधे का डक्षन प्रारूपी अनुपात है 3 अनुपात 1 मानव शरीर में डगवक कितने जीन होते हैं 30 हजार से 40 हजार बच्चे के निर्दारन की गुंसुत्र पर निर्भर करता है तो पिता के वाई गुंसुत्र पर अगर आपको कोई बोल दाया ना कि अगर बच्चे का निर्दारन किसी महिला का केबन बेटा या बेटी हो रहा है तो उसके लिए उसकी माता जिम्यदार है तो ये बिनकुट भी गनते क्योंकि इंडिंग निर्धारन जो होता है वो पिता के अनुशार होता है मातर का उसमें कोई योगदान नहीं होता है ठीक इंडिंग निर्धारन में अस्त्रियों का कोई योगदान नहीं होता है उस पाउधे का नाम बताए जिस पर मेंडन ने प मेंडल ने अपने प्रियोग में किस पौधे का चेर किया था मठर जीब विज्ञान की वा साका जिसमें जीबों के अनुवानसिक्ता एबं विभिनता का अध्यान किया जाता का जाता जाता जेनेटिक्स पुरुसों में कौन सानिंग गुंसुत होता एकस वाई और महिंदा में एकस एकस किसी जीब की जीनी सर्णचना होती है जीन प्ररूप या जीनो टाइप देखिए यह एकस वाई और एकस एकस जो है ना अगर देखिए एकस वाई इसमें होता है महिंदा पुरुस में और एक सुत्र के लिए डिग के लिए उत्तरदाई होते हैं अब चलते हैं आगे 23 किस बैज्ञानिक ने ड्रो सो फिला मैला नो गैस्टर नामक मक्ही पर प्रियोग किया था मोर्गन जीव विज्ञान की हुआ साखा ये देखिए दुबारा आ चुका है तो उहां लिखा हुआ तो जेनेटिक्स यहां हिंदी लिख दिया है अनुवांसिकी जिसके अंतरगत अनुवांसिक्ता का अध्यन किया जाता है अपरिकी मानम का सबसे निकट संबंद है चिंपाएंगी से पने नेरिया की आखे कैसी होती है तो पने नेरिया की आखे बहुत साधारन गुन सुत्र बने होते हैं तो गुन सुत्र बने होते हैं क्या थिसे डियने तथा प्रोटीन के जीन सम्द किसने प्रस्तूत किया था जीन सम्द प्रियुस्तूत किया था जॉंसन ने गुन्सुत्र कहां पाया जाते है तो गुन्सुत्र पाया जाता है कोशिका के केंद्र में ठीक है यानि केंद्रक में अब आगे हम देखते हैं नमबर 30 जीवन उत्पत्ती के समय प्रिथबी का बातावरं कैसा था तो उपचायक प्राक्रितिक चुनाग वारा जीवों का विकास कहना था है डार्वीन बाद निमनांकित में किसे अनुवांसिका का पिता कहा जाता है ग्रेगर जोन मैंडन को उपारजित लक्षनों का वनसागती से दांत का किसने परतिपादन किया था लामार्क ने पक्षी एबंचमगादर के पंग जो होते यह संब्रीति अंग होते या ओसमजात अंग होते है निमनांकित में कौन अस्त्रियों में पाए जैने वाला दिक्रोमोसोम का जोरा एक्स-एक्स अभी हमने आपको बताया था अस्त्रियों में एक्स-एक्स प्रूसों में एक्स-वाई किस प्रकार के प्रोटीन में दुई गुनन की चमता होती है डी-एने विकास की आधार बुत घटना क्या है डी-एने प्रति कृतिकरन किस सान एंड्रियस बैगनर ने जर्मनी में बोवेरिया नाम कस्थान पर खुदाई के समय एक विचित्र पक्षी जिबास में पाया अठारा सो एक्सट में जीन कहां पाया जाते है गुन्सूत्र में वह कौन सकारक है जो बंसागत लक्षनों को नियंत्रन करता है जीन कोशिका के अभिकन का आधार्बुत लक्षन है केंद्रक किसानों द्वारे जंगनी गोवी से बिविन प्रकार के गोवी का विकास का दाता है क्रित्रीम चयान डायनोंस और किसका अधारान है सरीश्रीप ब्रोकोली का विकास की स्मीजी से होता है क्रित्रीम चयान ब्रोक्ली क्या दिकिये फुल गोभी पहले होता था ना गोभी को यानि विकास करके ब्रोक्ली बना दिया गया ठीक है उसी से अंदग विकास करके ब्रोक्ली बना दिया किस अस्थान को मानव का उद्गम अस्थान माना जाता है अफरिका, मनुर्शिक की को सिखा में कुन्सूत्र की संख्यां 16, हमने पहने भी बताया था, अगर युग मा आया तो 23, अगर सिर्फ संख्यां पूछे तो 46, यदि डक्षन A किसी ओन्रेंगिक जनन बाली जाती में 10% पहा जाता है और रक्षन B उसी जाती में 10% पहा जाता है तो कौन सा रक्षन पहने उत्पन हुआ रक्षन A ठीक है जो बाद में आता हो अधिक होता है जो कम होता है वो पहने आता है ठीक है नमबर 48 गुन्सुत्र XX और XY किस नामसे जाना जाते है डिंग गुन्सुत्र अनडानु और सुक्रानु में कौन बच्चे के डिंग का निर्दारान करता है सुक्रानु येग क्योंगे आणानू जो होता ये महिना का होता और सुक्राणू पुरूस का होता तो पुरूस जो है लिंक निर्धारन के लिए उत्तरदाई होते हैं एक नर्जात बच्चे में XY गुंशुतर यूप्त पाया गया यह दरका यह दरकी तो X-Y-Dar का XX लर्की उस बैज्यानिक के नाम का नाम बताए उस बैज्यानिक का नाम बताए जिसने पैत्रिक नक्षनों के पीरी दर पीरी अनुवांसिक होने का अध्यन प्रतमबार दिया था मैंडन यानि ग्रेगर जॉन मैंडन इसे लिए इन्हें अनुवांसिक्री का पिता भी कहा जाता है मैंडन द्वारा अपने अनुवांसिक्री के प्रियोग में किस प्रकार का पोधा निया गया था तो इन्होंने मठर का पोधा निया था मानम में कितने रख्षमूय चार है मानर में कितने रखते, नाम नाम बता है जिसने विकास के सित्धान्द का प्रतिपादन किया था Darwin जीवन की उत्पत्ति पृत्थवी पर कहा हुई थी पानी में जीवन कि सिर्ण परत्ति हुई थी साइंस के अनुसार वो भी पानी में तो ये था आज का हमारा chapter 4 का total objective था अनुवाज सिक्तार ठीक है तो आज हम लोगों ने chapter 4 का भी objective देख लिया इसके बाद हमारा दो chapter और बचाया तो अगने वीडियो में हम लोग आएंगे हमारा परियावरन our environment के objective के साथ अब धीरे धीरे science का objective समाप्त होने के कगार पर है वीजन नहीं गिया तो आप देखने जी हमारे चैनल पर आपको science का total objective देखने को मिल जाएगा मिन्ते नेक्स वीडियो में हमारा प्रियावरन के objective के साथ अभी के लिए बस इतना ही धन्यवाद जहिंद्द